दोस्तों मैं नरेंद्र और हम आप पहुंचे हैं तीजारा विधान सावर सीट के अंदर और यहाँ पर आज 25 नवंबर है और लोकतंतर का महा उत्सव मनाया जा रहा है हर व्यक्ति यहाँ पर वोट डालने जा रहा है सब के विचार सुनाओगा इस वीडियो के साथ बने रहे लिए वीडियो को जादा से जादा सेर करते रहें चैनल को करते सस्क्राइब ताकि इस तरी की तमाम हम जो लेटर खबरे डाल रहे हैं उनका नौटिक एफिशन आप सभी को मिलता रहे राजस्तान की सबसे होड पॉपुलर सीट है जो की विदान सबात 34 यहाँ पर आई वह है और वत्मान में क्या स्थिति चली यह वोटरों के मन में चल रहा है कि इस मुट्टे को लेकर वोटिंग कर रहे हैं तमाम चान करिया में इस वीडियो के तहता आपको देने बारा हूं कहीं जाईए कमाट वीडियों को सीट मत करें आईये हम तमाम जलकियों से आपको अब होगत कराते हैं तो देख जो यहां से मेले बनेगा यह सोच लेना कि बहुत ज्यादा विकास होगा ते जारा के लिए सबसे ज्यादा होट शीट मानी जारी है 200 सीटों में से उसी का आप देख लो कि जो लाइने लग रही है यतनी लंबी-लंबी वह उत्सा है लोगों में आ कुछ एक जगे एक तरफा विकास हुआ है कैसे बताए खुल के बताए आप खुल के बोले तिजारा का विकास नहीं हुआ तिजारा का विकास नहीं हुआ आप बोले तिजारा का अंदर जो होस्पिटल की जो आज तक होस्पिटल में नहीं हुआ है अब जनता को यह है कि आ सब देखते हैं हमें उमीद है कि नई सरकार हमें हमारे रिये निया अधिकास लाई तो यहां से छाएंगे जीत तो गए अगर मुख्यमंत्री बढेंगे तो तीजारा का विकास के लिए इसको प्यूंटी के फुटी फुटी है कहीं भी जालो आप कहीं भी यह नहीं है कि कहीं भी एक्सिडेंट रोनी की संभावना ना हो सब जगे संभावना है लाइट ववस्ता लाइट चली जाए किसी भी मोसम में तो जल्दी नहीं आती है बारिस के मोसम में यह समझो कि बहुत बुरा हाल हो जाता है पूरे सहर में प इन्देवरापीट टे चल रहेगा हमने विकास किया हमने विकास किया अब यह जाय जो भी चीश हो विकास होगा जो भी छोटी छोटी चीजे हैं उनको सबको कंप्लीट करके रखे ज्यादा की भी कोई जरूत नहीं छोटी जो संसाधन फिलाल है उनको भी सही दुरूस्त सब्सक्राजर से विकास का नाम तो जुड़ गया तीजारा का बाकी विकास के लिए आया क्या है डी टियो विवाडी में है सब कहतें कि दो चार महिना के लिए काम करती हैं उसके बादसे एक भरस्टा-चार है कहीं भी चले जाओ आप पैसा अब ठाने में तैसिल में कहीं भी कोई भी काम हो कहीं भी सरकारी लिष्ट आनी हो या कोई सरकारी योजना का फायदा होना हो कोई फायदा ने बिलता है जो जानकार है उनको फायदा दे देते हैं वाकी और किसी का कोई फायदा नहीं है मोदी ने 22,000 रुप्या हाट में डाल ला हुआ है, गहलों सरकार ने कसबा के अंदर जमीदारों को किशी का भी पैसा नहीं दे रही पटवारी है, पटवारी तो जब करेंगे, जब यहां से इसस्टम सारा रिकोर्ट बेजेंगे, अब पटवारी मानलों बीच में गडबड कर जाए तो मोधी कहां से बेजेंगे मेरे साथ में युवा वोटर और मौझूद हैं कि किस मुद्दे को देखकर उन्होंने वोटिंग किये सर सुबनाम जाना चाहेंगे अपने विकास के लिए करिये और अपने टैसील में भष्टाचार हो रहा है अपने कोई चीज पलोट लेते हैं तो रिष्वत लेते हैं करमचारी हर चीज में खाना तैसील में भष्टाचार का मुद्द्द आये इसलिए हमने वोट किया बाब बाडखनार तो आपको क्या ऐसा लगता है कि जो सरकार बदलेगी उससे ब्रश्टाचार खतम हो जाएगा बाबा आएगा तो मिटे गाया बिलकुल खतम हो जाएगा पूरा राहिस्तान में खतम हो जाएगा यहां पर मेरे साथ में यूवर्ग और भॉजओ दे भाईया थोड़े से सामने आ जाएगा थोड़े से हम उनसे भी जान लेते हैं कि क्या कहना चाहते है वोट डालिया है उप्तरक्राइक्षां कर झा नाज तो इसप्राइन वोट चाहेंगे अपना सुनना यह जानना चाहेंगे लक्षिंडजी ओर अमित कुमार जानना चाहेंगे क्यों क्या है आपका मुद्दा जिसें वोट की आ और आपका तो क्या जो पिछली सरकार थी उसने कार्य नहीं किया लेकिन तो यहां पर देखिएगा मैं तीजारा पॉलिंग बूथ पर आया हुआ था और तमाम आप देख सकते हैं यहां पर बूथ से जो भाई निकल रहे हैं उनके मंद केक्षा जान लेते हैं कि वहीं 20 मुद्दे पर यहां पर वोटिंग करना चाहते हैं यहां पर आप वीडियो और तश्वीरों के माद्यम से देख सकते हैं कि ये जो तिजारा छेतर की सीट है सबसे होट सीट मानी जाती है और भी भाईया है अभी आ रहे हैं भाईया जी मेरे साथ में नए वोटर भाई जुर चुके हैं यहाँ पर सुब नाम जाना चाहेंगे अपना मदल्लाल सर्मा जी किस मुद्दे को लेकर आपने वोटिंग किये किस तरे का विकास चाहते हैं आप देखने सकते हैं तिजारा तो आप डिस्टिक बन चुका है सर अभी कहां बना है नाम का डिस्टिक है अभी अभी डाला है अभी नहीं डाला है लेकिन अपका मेन-मुद्दा वैसे होना क्या चाहिए क्या विकास मेरे साथ में बाव जी मुझूद है बाव जी शुब नाम जानना चाहेंगे और आम कुल ली डाला तो आप किस मुद्दे को लेकर आपने वोटिंग कि है जिसको बना दिया खैटल, अगर ये जिना खैटल की बज़र, तियारा की बज़र, अगर अलवर होता, वो वेरिन गुड, सब्सक्ते बेटर है वो, क्यों, कि लोग पाग अलवर अपने काम भी करियाते है, अधिकारियों सो कुल काम होते है, वो भी हो जाता है, घर का काम भी ह कि अब खैटल में कों जाएगा, ये एक्रुटरी जिदा वड़ा चीजी का डिजारा, जिसको बना दिया खैटल, खैटल को चाटो, इस तिजारा तो कुछ नहीं है, अधिकारी करेक्टर साब खैटल में खैटल बढ़ा दिये, तिजारा में है क्या युद्धा है, ये हमार दादी आया किस मुद्टे पर आपने वोटिंग किये मैं पार्टी नहीं बूज रहा क्या मुद्दा है आपका अब बोलो क्या कहना चाहेंगे अमन चैन रहना चाहिए यहां पर यूवर्ग भाईया कोई किसी ने वोट डाल का है हो तो सामने आ जाईए वोट डाल दिया आप आपका नाम जानना चाहेंगे विकरम सिंग सैनी जी है यहां सैनी जी नहीं जाटाओ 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 वो डालिया क्या परूफ है आपके पास रूफ यह ना अब ही डाल के नहीं आए जूट बोल रहें यह कोई बात नहीं आई आपकी बार क्या कुछ नया होने वाला है तीजारा होट सीट के अंदर कॉंग्रेस करेगी कॉंग्रेस रिपिट करेगी तो क्या कुछ आपके मुद्दे हैं क्या मुद्दा है आप बताईए कॉंग्रेस ने अच्छा काम किया अच्छा विकास किया और 25 लाग तक कहीं फिरी इलाज किया जो बहुत अच्छी पैंसन जनाधार और एक रूपे किलो गहूं बहुत सी योजना है जो कॉंग्रेस सरकार ने लागू किये ती रास्तान में य क्या जो पहले जो विदायक थे 2018 में जो आपने विदायक चुने थे क्या वह भाईचारा नहीं बिल्कुल सुख्षयान्ती थी उसके दोर में बहुत बढ़िया काम किया है उन्होंने 15 साल का सासन बहुत अच्छा गुजरा है उसका मेरे साथ में और भी योवर्ग मोजूद है अपना नाम जानना चाहेंगे सुनील कुमार जी किस मुद्दे को लेकर आप वोटिंग कर रहे हैं तो यहां पर आप देख सकते हैं मेरे साथ में तमाम योवर्ग मोजूद है जो की वोट डाल डाल के आ रहे हैं सब के अपने अपने विचार हैं कोई विकास के मुद्दे पर कोई कॉई कॉंग्रेस वीजेपी करता है क्योंकि यहां पर जो तिजारा छेतर है इसको होट सीट माना जाता है यहां पर अब की जबरदस्त मुकाबला है किसकी होगी हार किसकी होगी जीत यह तो खेर इनकी तक्तीर बताएगी मेरे साथ में दूसरे भाई और मोजूद है वोट डालिया है वोट वही अकॉंट डाल गाए डालिया है अपना नाम जानना चाहूंगा परकास जी किस मुद्दे को लेकर जैसे बोलिया बोली संकोच होगी अच्छा एक बात बताईए मेरे को आप काफी यूववर्ग यहां पर मोजूद है क्या 2018 से और आज 2023 की 25 तारिक होगी आज वोटिंग हो रही है क्या कुछ परिवर्तन यहां पर देखने को मिला है क्या परिवर्तन हुआ है यह तो जो यहां भेड हो रही है पॉलिंग बूतों की बात कर रहे हैं पॉलिंग बूतों पर क्या कुछ परिवर्तन हुआ है परिवर्तन तो होगा आगे भी होगा क्या कहना चाहेंगे आप पॉलिंग बूतों के बारे में कि विकलांगों के लिए भी कुछ विवस्ता की गई है कि यह आपर अलग से लेके जाओ ठेट मोट साहिल जाती कोई भी उसका हो क्या यह प्रिशासन की वजह से लगाई गई है या फिर कोई जो कंडिडेट खड़े हो इनकी वजह से करीब करीब चार बजने वाले हैं कितने परसंट वोटिंग हो चुकी है अब बहुत परसंट बहुत होईगी और हो चुकी है क्या हम पिछला रिकोर्ड देखें 2018 का और आज है 2023 तो क्या कुछ अब की बार बढ़ेगा वोटिंग कितना परसंट बढ़ेगा नबे के आस्पास मान के चलों के यानिक हर बुजरक आदमी हर बच्चे आदमी सब इस तरह साहिस है आपके बहुत बढ़िया तरीका से बहु महा उत्सव मनाया जा रहा है राजस्थान और पूरे भारत देश में पांच राज्यों में चुनाव हो रहे हैं आज 25 तारीक को और यहां पर मैं आया हुआ था तीजारा होट शीट पर तो यहां पर ताजा रिपोर्ट से मैंने आपको अवगत करा दिया तमाम यहां पर व इतना ही हम आपको नेक्स्ट वीडियो में दुबारा मिलेंगे तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखेगा स्वस्त्रिये मस्त्रिये और मुश्करात रहे जैहिंद वन्दे मात्रम वोटरों के मन में क्या वी चार चल रहे हैं वो देख लिए तो आज की वीडियो में बस